दोस्तों यहाँ Office में बैठे सभी कर्मचारी जो कि अपना अपना वर्क कर रहे होते हैं, लेकिन इतने में तभी थोड़ी देर बाद वहाँ पर एक लड़की जो कि अपनी सीट से खड़ी होती है और इसके बाद वह अपनी दूसरी लड़की फ्रेंड से कुछ पूछने लगती है। लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि उस लड़की के साथ एक काफी बड़ी घटना घट चुकी थी। दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि उस लड़की को अचानक periods हो गए थे और वह लड़की इस सारी घटना से अनजान होती है। लेकिन जब वहाँ Office में बैठा एक लड़का इस सारी घटना को देखता है तो वह काफी ज्यादा हैरान हो जाता है, लेकिन वह लड़का उस लड़की की मदद करने की बजाय उस पर हंसने लगता है और ऐसे ही काफी समय बीत जाता है। इसके बाद वह लड़का अपने पास में बैठे दूसरे दोस्त को इस सारी घटना के बारे में बताता है। वह दूसरा दोस्त भी उस लड़की की कोई मदद नहीं करता और वह भी उस लड़की की मजाक बनाता है। इसके थोड़ी देर बाद वह लड़की अपनी सीट पर आकर बैठ जाती है। उस लड़की को अभी भी इस सारी घटना के बारे में कोई अंदाजा नहीं होता और इसके बाद वह लड़का अपनी सीट से खड़ा होता है और वहां Office में दूर बैठे दूसरे दोस्त के पास जाता है और वह उसे भी इस सारी घटना के बारे में बताने लगता है। लेकिन वे लड़के भी इस सारी घटना को सुनकर काफी ज्यादा खुश होते हैं और लगातार उस लड़की की मजाक बनाते रहते हैं। हालांकि उनमें से कोई भी व्यक्ति उस लड़की की कोई मदद नहीं करता। वे सारे दोस्त ऐसे ही आपस में मिलकर काफी ज्यादा हंसते हैं और लगातार उस लड़की की मजाक बनाते हैं। इसके बाद वह लड़का अपनी सीट पर आकर बैठ जाता है, लेकिन उसे अभी भी चैन नहीं आता। वह फिर से अपनी सीट से खड़ा होता है और वहां Office में वर्क कर रहे रेड टी शर्ट वाले व्यक्ति को इस सारी घटना के बारे में बताने लगता है। लेकिन जब उस रेड टी शर्ट वाले व्यक्ति को इस सारी घटना के बारे में पता चलता है तो वह उस लड़के पर काफी ज्यादा गुस्सा होता है और उससे उसकी सीट पर बैठने के लिए कहता है। वह लड़का जल्दी से अपनी सीट पर जाकर बैठ जाता है और इसके बाद वह रेड टी शर्ट वाला उस लड़की की फ्रेंड को इस सारी घटना के बारे में बताता है और जब उस लड़की की फ्रेंड को इस सारी घटना के बारे में पता चलता है तो वह जल्दी से अपनी सीट से खड़ी होती है और इसके बाद वह अपनी फ्रेंड के पास आती है। अपनी फ्रेंड के पास आने के बाद वह उससे उसके साथ घटी घटना के बारे में बताने लगती है, जिसे सुनकर वह लड़की काफी ज्यादा हैरान हो जाती है और वह अपनी सीट पर बैठकर रोने लगती है। उस लड़की की फ्रेंड उसे चुप कराने की काफी कोशिश करती है और वह उसे ना घबराने के लिए कहती है। ऐसे ही काफी समय बीत जाता है और वह लड़की इस सारी घटना के बारे में सुनकर रोने लगती है। लेकिन दोस्तों इतने में तभी थोड़ी देर बाद वह रेड टी शर्ट पहने व्यक्ति फिर से वहां पर आता है और वह अपने साथ कुछ पैड्स लेकर आता है। वह उन पैड्स को उस लड़की की फ्रेंड को दे देता है, जिसके बाद वह लड़की अपनी फ्रेंड को चेंज कराने के लिए एक रूम में ले जाती है और थोड़ा समय बीत जाने के बाद वह लेडी चेंज कर रूम से बाहर आती है और इसके बाद वह अपनी शर्ट उतार कर उस लड़की को कवर करने के लिए दे देती है और वह Office में बैठे सभी लड़कों को काफी ज्यादा डांटती है। खैर दोस्तों अगर आप उस घटना स्थल पर होते तो आप क्या करते, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये वीडियो केवल नॉलेज पर्पस के लिए बनाई गई है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।